वेबसाइट को कैसे एकसे करना है जो लोग इन्रॉल कर चुके हैं वो कैसे एकसे करेंगे तो आपको विजिट करना है smartlearningacademy.in पे यहाँ पे आप विजिट करेंगे विजिट करने के बाद यह वेबसाइट इस तरीके से ओपन होगी ओपन इन्रों के बाद आपको यहाँ पर विजिट करना है ग्रैस कोर्स गेट एकसल अगर जिन्होंने पर्चेस नहीं किया वो भी यहाँ इसी थ्रू जाएंग पर्चेस कर सकते हैं यहाँ पर विजिट करने के बाद जैसे क्लिक करेंगे क्या हो जाएगा आपको पर्चेस करना होगा अगर जो लोग पर्चेस किये हुए हैं जो लोग पर्चेस किये हुए हैं वो यहाँ से पर्चेस कर सकते हैं जो लोग किये हुए हैं अच्छी बात ह पड़ेगा अपने profile से login करने के बाद my courses पर जाना है कहां पर जाना है my courses my courses पर आपके जाने के बाद इस तरीके से courses दिखेंगी यह एक demo course है जो कि यहां पर चल रहा है इस demo course के लिए मैं आपको बता दो कि यहां पर कुछ हो सकता है schedule के लिए यहां पर आप विजिट कर सकते हो schedule यहां पर है और बाकी courses इस तरीके से अगर आप यहां पर गड़ते हो न बायो process engineering continue करेंगे तो यह जो होगा कल आएगा class start जो होगा वो 2020 जन्वरी को हो रहा है 6 pm पर होगा तो इसलिए यह कल सा start हो रहा है तो आप यहां से access आज नहीं कर पाऊगे ठीक है यह courses यहां से देख सकते हैं मैं बस एक आपको platform demo देने के लिए एक demo class पर लेके जाओंगा यह रहा demo class क्लिक करेंगे आपको demo class क्लिक करने के बाद कई सारे courses आएंगे course content और यह सारा चीज़े continue करना है course को continue किया यह कुछ परिषे को लागी बना हुआ है कि आपक बना हुआ थे अब पर लेखे और अगर यह कु लैप करना है तो इस तरीके से लाइप बना हुआ सिमबल में यह लाइ बना हुआ सिमबल में यह लाइव बना Torah assuming That you can get to the recordings करते भी मिलेंगी यह रही recordings आपको यहां पर मिलेगा आप देखेगा कि live के लिए आप live पे click करेंगे जाएंगे उस live session पे जो भी session होगा इस तरीके से platform visit होगा live session पे आप लोग जोड़ गए है live session पे you need to take a permission to play audio बिल्कुल audio play करने के लिए आप जा सकते हैं ठीक है अप यहां पे play कर सकते हैं जैसे आप audio प्ले करेंगे तो क्या हो जाएगा तो आपको live class कुछ इस तरीके से दिखेगी आप live class जो होगा इस तरीके से आप देख सकते हो यह जो है live classes इस तरीके से जो educator होगा आपका यहां पे आपको देखने को मिलेगा जो educator होगा वो इस platform पे देखने को मिलेगा तो आपको educator यहां पे दिख रहा होगा आपका जो पढ़ायगा वो यहां पे जैसे कि मैं यहां पे दिख रहा हूँ हला कि मैं webcam access कर रहा हूँ अलग तरीके से तो आप यह मत सोचीएगा कि आप यहां पे आएंगे आप इस तरीके से access हो सकते हैं ठीक है यहां पे make a full screen, full screen कर दिया इस तरीके से full screen चलेगा चैट करना है continue करना है चैट को यहां पे send message पे जाईए यहां पे लिख दीजिए hello ठीक है hello लिखेंगे तो आपको इस तरीके से hello लिखने के बाद यह reply आ जाएगा जैसे जो भी है ठीक है वो आपको reply आ जाएगा इस तरी अगर मैं आपसे बहुत यह जो session है वो record हो रहा है अगर कभी कोई educator आपसे miss हो जा रहा है कि वो sessions record नहीं कर रहा है तो आप educator को बोल भी सकते हो recordings की ma'am और sir आप इस session को recording on कर लीजिए अगर आप सीधे सिर्फ और सिर्फ देखना चाहते हो educator को पूरे screen पे तो आप यहां पे click ले करके देख सकते हो उसके अलावा अगर आपको ठीके अगर important जो part play करते हैं कि यहां पर आप देख रहा होंगे कुछ type करना है यहां पर अपने type कर लिया audio यहां से सुनी रहे है एक extra feature जो यहां पर आता है वो क्या आता है कि that is what the webcam sharing वो क्या है अभी locked है यहां पर आप दे text के form में नहीं पूछ पाते तो आप क्या करोगे उसको अपने educator से पूछो कि क्या करना चाहिए तो वो एजुकेटर आपको बतायागा कि इस तरीके से जो है वो unlock करेगा फिर कैसे share करना है मैं आपको बताता हूँ वो क्या करेगा वो आपको unlock करेगा क्या करेगा जैसे कि य आपको क्या करना है आपको कुछ नहीं करना आप यहां पर जाएए शेयर वेबकेम स्टाट सेरिंग आप इसके लिए कर सकते हो अपने वेबकेम की सेरिंग कर सकते हो जैसे कि मैं यह दो अलग अलग वेबकेम है तो आप इस तरीके से जूड सकते हो इसके अलामा यह अगर डा live talk भी कर सकते होकि की हा मैम और सर जो है यह मेरी queries हैं इस तरीके से solve करना है आपके queries को definitely solve करेंगे आप इस तरीके से जुड़ सकते हैं यहाँ पर और अगर आपका queries खतम हुआ और उसके बाद आप है से access कर सकते हैं, तो यह इस तरीके से platform चलेगा, इस तरीके से access होगा, यहाँ पर आपको पढ़ाया जाएगा, आप यहाँ पर access कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, कोई कुछ भी explain होगा, तो आपको यहाँ पर देखेगा, कि यह चीज ऐसे चल रही है, manometer किसे match होता है, यह सारे form कैसे match होते हैं, तो यह सारा form जो होगा, यहाँ पर आप access कर सकते हैं, इसके लामा एक user toggle के बाद करते हैं, कितने यहाँ पर देखेगा, कितने users हैं, वो दिखते रहते हैं, public chat क्लिक करोगे, तो वो भी आजाएगा, public chat को आप minimize भी कर सकते हो, अगर कई सारे learners जो होते हैं, कि अग आपके लिए यह हो गया, कौन को जुड़ा है, कौन नहीं जुड़ा है, आपको कोई दिक्कत नहीं है, उरसके बाद आपको क्या करना है, यहां से full screen कर लीजे, यह रहा full screen आपका, एक educator जुड़ा है, यह पूरी slide है, learn कर यहाँ पर आराम से कि क्या चल रहा है, क्या नहीं सिर्फ और सिर्फ को no disturbance, no chat, no form, सिर्फ और सिर्फ आप पढ़ते रहेंगे, ठीक है, यह सारी चीजे इस तरीके से चलती रहेंगे, classes चलती रहेंगे, recording चलती रहेंगे, आप उन चीजों को देख सकते हैं, इस particular form में, hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि यह video कैसे किस तरीके से चल रहा है, तो इन चीजों को आप देख सकते हैं, learn कर सकते हैं, और crash course के लिए आप लोग जुड़ सकते हैं, कहां पे, smart learning academy के platform पे, ठीक है, यह सारी चीजे आप लोग कर सकते हैं, यहां से फिर options पे जाके, आपको क्या करना पढ़ेगा, exit full screen, आप अगर toggle को ले आना चा बार निकालिएगा, चाहे वो गीट हो, कोई भी exam हो, यह gate excel और gate biotech के लिए crash course आप लोगों के लिए ले के आया गया है, SLA first use करिएगा, अगर आप subscribe करना चाहते हैं, SLA first जरूर use करिएगा, subscription के लिए, so this is a demo class, कैसे access करना है, आपको smart learning academy classes, website के थू, इसके बाद बयात करता इस्टॉल करने के बाद आपने open किया, open करने के बाद आपको login ID मांगी जाएगी, ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, कि यहाँ पर login ID password यूज करना है, ठीक है, login ID password यूज करना है आपको, अगर आप first time यूज करने तो आप या new year या sign up पे जाके, आप अपना ID create कर सकत हैं तो उसके लिए आपको click करना होगा यहाँ पर और जाना होगा my courses पर, जैसे आप my courses पर click करेंगे, यह get bt और excel का course already processed है, तो इसमें सारी चीज़े दिखने लगेंगे, जैसे bio process है, process biotech है, botny है, यह सारी चीज़े आपको यहाँ पर दिखने लगेंगे, और just for demo, यहाँ पर एक already live class है, जहाँ पर मैं चलूँगा, आपको दिखाऊँगा कि live class कैसे access करना है आपको, ठीक है, so, यहाँ पर अगर आपको recording देखना है, तो इस class पर click करेंगे, यह view recording है, hello guys, welcome to the smart learning academy, और जैसे है कि मैंने आपको बताया कि आप website के through access कर सकते हो, या app के through access कर सकते हो, हम आपको क्या करना पड़ेगा, आप क्या कर सकते हो कि smart learning academy को अपने mobile browser या आप chrome से visit कर सकते हो, chrome से visit करेंगे smart learning academy को, उसके बाद आप scroll करके जाएंगे crash course पे, git crash course यहाँ पे, जो git crash course है, git biotech और excel के लिए visit करेंगे, यहाँ पे, click करेंगे, वो आपको इस particular crash course के लिए लेके आ नहीं किया है, तो आप click करके नीचे जाके purchase कर सकते हैं, अगर already purchased होंगे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, login करना पड़ेगा, यहाँ पर अपनी email id और password यूज करके आपको login करना है, फिर जैसे आप edit करोगे, आप इसके बाद क्या आ जाएगा, कि यहाँ पर remember कर सकते हो, अगर कर सकते हो, यहाँ पर नहीं करना है, यहाँ पर क्लिक करना है, अगर मैं continue की बात करूँ, तो time जो है, वो कल लाइव होगा लाइव क्लासे से इसलिए यहाँ पर यह चीज़े नहीं आ रही तो आपको क्या करना पड़ेगा कि आप as a demo में यहाँ पर बता सकता हूं exactly same interface जो website जो app same interface यहाँ पर भी mobile website पर यूज कर सकते हो यहाँ पर continue कर सकते हैं इस course के लिए course जो है live class जो यहाँ पर ज recording पर click करेंगे तो recording यहाँ पर play होने लगेगी और अगर आपको यहाँ पर जाना है इस demo में live class पर जाना है तो आप यहाँ पर click करेंगे और यह जो है वो live class के लिए आपका जूड़ जाएगा live class के लिए इस तरीके से interface आ जाएगा जो की link हो रहा है connect किया जा रहा है आपसे audio play करनी के लिए बोला जाएगा so आप यहाँ पर जोड़ चुके आप लोग देख सकते हैं कि webcam में यह educator आपको मिलेगा और यहाँ पर आप एक्सिस कर सकते हैं अगर आपको educator को zoom करके देखना है आप click करेंगे educator को zoom करके देख सकते हैं या अगर आपको slide जूम करना है तो zoom कर के से देख सक्सिस को rotate करेंगे तो वो landscape mode में भी आ जाएगा उसके लामा अगर मैं आपसे बात करूँ कि webcam sharing करना है तो webcam के लिए क्या करेंगे यहाँ पर एक्सिस कर सकते हैं यहाँ आपको unlock किया जाएगा आप request कर सकते हैं अपने educator से unlock करने के लिए unlock करेंगे unlock करने के बाद क क्या हो जाएगा कि आप access करेंगे यहाँ पर start sharing तो webcam find करने की कोशिस करेंगा जो कि आपका front cam होगा यहाँ से webcam find out होगा find out करने के बाद क्या हो जाएगा start कर सकते sharing start sharing करेंगे तो start हो जाएगा फिर आपको cancel कर देना है और इसके यह सारी चीजे कर सकते हैं कितने लोग जुड सकते हो यहाँ पर देख सकते हो तो मैंने आपको 30 चीजे बता दी है website app और mobile website जो है जो तीनो सारे link access है अप कहीं से भी सीक सकते हो कोई بी दिकत की बात नहीं है ठीक है तो आप हमें कहीं से भी सीख सकते हो, मैंने आपको तीने चुज़े बता दी है, mobile, that is what, mobile website, mobile app, और laptop website के बारे में, तो जो website है हमारी, वो तीनों जगह work करती है, actually mobile और laptop दोनों जगह work करती है, और उनसे जोड़ सकते हैं आप, so thank you for watching this video, अगर आपको कोई queries है, तो आप comment box में भी बता सकते हैं, या WhatsApp पे हमें discuss कर सकते हैं, या Facebook पे हमें message कर सकते हैं, तो thank you very much for watching this video,